मुझे 20 साल बाद बच्चे की पढ़ाई के लिए हो सकता है कि बच्चे का डॉक्टर बनाना हो, लंबी शिक्षा के लिए, अच्छी शिक्षा के लिए करना है, तो यार मुझे लगभग अच्छे खासे पैसे चाहिए। अब प्लान हमने कर लिया, अराउंड 2000 प्रति महीने इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। अब देखो पावर ऑफ कंपाउंडिंग की ताकत मैं समझाना चाहूंगा, उससे पहले वो दिखाऊं कि भाई जब आप पैसे आपके SIP रुक जाए तो क्या होगा, कंपाउंडिंग की ताकत देखो। एक बहुत शानदार क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन मैं आपके सामने ले जाना चाहूंगा। एक हमारे व्यूअर ने पूछा है कि सर मान लो सिचुएशन ऐसी खराब हो जाए मेरी, पैसे मैं लगातार SIP कर रहा हूं, कोविड में ऐसी सिचुएशन काफी लोगों के साथ हुई थी, कोविड में काफी लोगों ने पैसे जमा करने की कोशिश, देखो सभी लोग करते हैं, एज ए मिडिल क्लास जब हम समझ जाते हैं ना कि भाई अब हमें पैसों की जरूरत पड़ने वाली आने वाले समय में ज्यादा पड़ेगी, क्योंकि महंगाई के स्तर सिक्स टू सेवन परसेंट है, F D R D saving scheme में उतने पैसे नहीं मिल रहे हैं, सबको पता है। तो हम मिडिल क्लास पूरी कोशिश करते हैं कि भाई SIP में पैसे इन्वेस्ट करें, लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करें, लेकिन भगवान ना करे कि अभी सिचुएशन ऐसी आ जाए, कोविड में ऐसी हुई थी, क्वेश्चन भी ऐसी आया था कि सर देखो यार मेरी सिचुएशन खराब हो गई, अब मैं क्या करूं, पैसे मेरे पास हैं रखे हुए हैं, लेकिन मैं SIP नहीं कर पा रहा हूं, क्या मेरे पैसे लॉस में हो जाएंगे वहां पास, क्योंकि मार्केट भी नीचे गिरेगा, ऐसा क्वेश्चन आया था। तो इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, दो सिनेरियो पे डिस्कस करेंगे कि एक बंदे ने लगातार SIP की, जो उसने सोचा था वहां तक किया, लेकिन एक बंदे ने जो सोचा था वहां तक नहीं कर पाया। दोनों की कहानी में कितना अंतर होता है, पैसे कितने लॉस होते हैं, कितना कम पड़ता है, क्योंकि बहुत लोग के मन में होता है कि हम लगातार जमा कर रहे हैं, कुछ हमारे साथ सिचुएशन ना हो जाए, क्या वो पैसा हमारा निगेटिव हो जाएगा। चलो केस डिस्कस करते हैं। चलो तो इसका स्टार्ट करेंगे। देखो यार मैं बात कर रहा हूं केवल 2000 रुपए प्रति महीने की बात करता हूं। 2000 रुपए प्रति महीने इन्वेस्ट कर रहे हो लंबे समय के लिए, आपने सोचा कि भाई मुझे लगातार इन्वेस्ट करना है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मुझे 20 साल बाद बच्चे की पढ़ाई के लिए हो सकता है कि बच्चे का डॉक्टर बनाना हो, लंबी शिक्षा के लिए, अच्छी शिक्षा के लिए करना है, तो यार मुझे लगभग अच्छे खासे पैसे चाहिए। अब प्लान हमने कर लिया, अराउंड 2000 प्रति महीने इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। अब देखो पावर ऑफ कंपाउंडिंग की ताकत मैं समझाना चाहूंगा, उससे पहले वो दिखाऊं कि भाई जब आप पैसे आपके SIP रुक जाए तो क्या होगा, कंपाउंडिंग की ताकत देखो। शुरू के 15 साल आपने 2000 रुपए जमा किया, शुरू के 15 साल ज्यादा नहीं पता चलेगा, पैसे बनेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन देखो शुरू के 2 साल, मैं इसकी बात करूंगा, 15 सालों के लिए, शुरू के 15 सालों में लगभग जो 13 लाख रुपए बन रहा है SIP में, सोचो कंपाउंडिंग की ताकत देखना यहां बहुत आपको ना अचरज होगा। शुरू के 15 साल आपको 13 लाख रुपए बन रहा है, लेकिन आप लगातार कंटिन्यू करते गए SIP, कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते गए, अगले 15 सालों में वो वैल्यू लगभग 1 करोड़ 40 लाख बनती है।
ये मैं नहीं कर रहा हूं, मैं आपको ना SIP कैलकुलेटर दिखाने की कोशिश करूंगा, थोड़ा आपको ना प्रूफ मिले, क्योंकि आप सोचोगे कि ऐसे दिखा दिया। मैं दिखाने की कोशिश करता हूं कि देखो आप, मैं केवल बात करूंगा, रुको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करता हूं आपके लिए। देखो शुरू के 2000 रुपए प्रति महीना आपने शुरू कर लिया, भाई इन्वेस्ट कर रहे हो। मैं देखो ये बोलने का मतलब क्या है, बताने का मतलब है कि आपको पैसे कोशिश करो इत, देखो जो SIP कर रहे हो करते रहो, लेकिन कोशिश करो उतना मेंटेन रखो। ऐसा नहीं कि भाई मोटिवेशन में आके हमने बीस थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ करना चालू कर दिया, ऐसा भी नहीं करने को मैं बोलता। मैं तो बोलता हूं शुरुआत छोटी अमाउंट से करो। अब आपने कर दिया टू थाउजेंड आपने किया, मैं बात करूंगा पंद्रह सालों के लिए तेरह लाख बन रहा है, आपके सामने स्क्रीन रिकॉर्डिंग है। कितना बन रहा है, तेरह लाख तिरपन हजार रुपए बन रहा है शुरू के पंद्रह सालों में। लेकिन आप लगातार इन्वेस्ट करते गए, पंद्रह साल और खींच गए मोटिवेशन के साथ, यही वैल्यू लगभग देखो एक करोड़ चालीस लाख रुपए बन रही है। यही ताकत होती है कंपाउंडिंग की मेरे दोस्त। तो मैं आपको क्यों बताना चाह रहा हूं, ताकत है कि देखो जब भी आप इन्वेस्ट करते हो ना, तो ये सोचो सबसे पहले कि भाई मुझे ना इतना मिनिमम इतना इन्वेस्ट करना है कि जब भी मंथली सैलरी आए शुरू में इन्वेस्ट कर दो, लेकिन खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए, कोई सिचुएशन खराब हो जाए, देखो क्या हो सकता है। मैं आपको बताना चाहूंगा, दो केस लेना चाहूंगा, ध्यान समझना। ये थोड़ा सा ये जो स्क्रीन स्लाइड है ना बहुत इंपॉर्टेंट है काफी लोगों को समझने के लिए। केस वन, केस टू, कहानी है रोहन और सोहन की। नाम पे मत जाना, सिंपल सा नाम मैंने ले लिया है। रोहन सोहन की कहानी है। सबसे पहले रोहन भाई साहब, मैं 2000 के SIP की बात कर रहा हूं, लगातार उन्होंने इन्वेस्ट किया कितने सालों के लिए, 10 सालों के लिए। 10 सालों के लिए उन्होंने इन्वेस्ट किया और 10 सालों में उन्होंने SIP बंद करना पड़ा। उन्हें मन नहीं था, हिम्मत नहीं थी बंद करने की, क्योंकि उनको कंपाउंडिंग की ताकत पता था कि मैं अगर लंबे समय में इन्वेस्ट करूंगा तो मैं बहुत अच्छा पैसा बना सकता हूं। लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन हुई फैमिली में कि उनको SIP बंद करनी पड़ी। ये मैं कहानी कोविड की ले रहा हूं, हालांकि वो लोग बहुत अच्छा आज रिटर्न में होंगे जो लोग ना कोविड में लगातार बने रह गए। यही मैं कहता हूं, मार्केट का काम है ऊपर नीचे होना, लेकिन अगर आप इन्वे-, जो इन्वेस्ट करके रखा है आपने, लगातार थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्ट करते रहे, सेम पोजीशन में सेम पेस में अच्छा पैसा बनाओगे, कोई दो राय नहीं है। ये पुराना इतिहास कहता है, मैं नहीं कह रहा हूं। दो लाख चालीस हजार दस सालों में उन्होंने जमा किया, ठीक है, क्योंकि 2000 प्रति महीने SIP कर रहे हैं। थोड़ा मैं ना आपको थोड़ा प्रूफ के साथ भी दिखाऊंगा ना तो और मजा आएगा। देखो आपको सिंपल सा मैं इनकी कहानी जो बताना चाहूंगा कि लगातार इन्होंने कितना साल, लगातार इन्होंने 10 साल इन्वेस्ट किया। देखो ठीक है, देखो इसकी रिकॉर्डिंग आपके करेक्ट सामने है। दो लाख चालीस हजार, दो लाख चालीस हजार टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू, ये वाली वैल्यू बात करूंगा, लगभग वैल्यू बन रही है पांच लाख संतावन हजार। पांच लाख संतावन हजार पे आके इनको SIP बंद करनी पड़ी। ठीक है, समझ में आ गया। अब इनकी कहानी है दस, अब यहां तक उन्होंने SIP बंद कर दी। ये ऐसे लोग एक क्वेश्चन है जो उनका व्यूअर्स का क्वेश्चन आया था, वही क्वेश्चन लूंगा। दूसरी कहानी, दूसरी कहानी है हमारे सोहन साहब की, लगातार इन्वेस्टमेंट करते रहे, ठीक है ना, और वो लगातार इन्वेस्टमेंट करते करते देखो उन्होंने कितना इन्वेस्ट कर दिया। उन्होंने 2000 लगातार इन्वेस्ट किया। मैं उनकी कहानी बोलूंगा 12 सालों की, ठीक है। भैया ने 10 साल बाद बंद कर दिया, उनके पैसे की वैल्यू लगभग पांच लाख संतावन हजार थी, लेकिन हमारे सोहन साहब ने हिम्मत करके 2 साल और बढ़ा लिया। 2 साल में कहानी देखो आठ लाख सात हजार एक सौ उनहत्तर रुपए हो गई, केवल 2 साल बढ़ा के, केवल 2 साल की मेहनत थी। अब देखो अगर लगातार इन्वेस्ट रहते, यहां इनकी ताकत मैं आपको बता रहा हूं, इन्होंने जो बंद कर दिया इनको पैसा कैसे मिलेगा। इन्होंने बंद कर दिया तो मैं बोलूंगा कि वही अमाउंट आपका लगभग कितना हो गया है। देखो आपने ये अमाउंट जमा, आपने ये अमाउंट क्या कर दिया, वहीं पास छोड़ दिया। आपको मैं दिखाऊंगा कि देखो लमसम में क्या हुआ। देखो यहां तक उन्होंने छोड़ दिया ना, तो ये इनकी वैल्यू हो जाएगी लमसम, क्योंकि देखो आपने यहां तक इन्वेस्ट किया, 10 साल हो गए, वो अमाउंट आपने छोड़ दिया, आपका वही अमाउंट रह गया। इसका मतलब ये नहीं मार्केट करेक्शन तो बार-बार आएगा, लेकिन वो अमाउंट एज ए लमसम आपका अमाउंट हो जाएगा, क्योंकि आप इसके बाद इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो। अब देखो सामने पांच लाख संतावन हजार आपने छोड़ दिया और आने वाले 10 सालों के लिए आपकी वैल्यू लगभग बन रही है बाईस लाख चौवन हजार, क्योंकि आपने छोड़ दिया और आप अब देख रहे हो कि 20 साल बाद मेरे पैसे की वैल्यू क्या हो जाएगी। तो 20 साल बाद आपके पैसे की वैल्यू लगभग बाईस लाख चौवन हजार हो जाएगी 20 साल बाद। भाई साहब लगातार इन्वेस्टेड, इनकी कहानी पे वापस आते हैं, ये लगातार इन्वेस्ट, इन्वेस्टेड रहे, सिंपल SIP कर रहे थे। आने वाले में 20 सालों को बात करूंगा, ये बंदा लगभग बना लिया कितना, 30 लाख बना लिया। जो बंदा लगातार इन्वेस्ट करता था वो बंदा आपसे लगभग आठ, आठ लाख आपसे ज्यादा है। तो ये वैल्यू है, दोनों में डिफरेंस है। मैं इसीलिए कहता हूं कि जब भी पावर ऑफ कंपाउंडिंग की बात करते हैं, पावर ऑफ कंपाउंडिंग की जब भी बात करते हैं तो हमेशा आपको यह सोचना चाहिए कि सबसे पहला यह सोचना चाहिए कि आपको लगातार इन्वेस्टेड रहो। लेकिन एनी how अगर आपने इन्वेस्ट कर दिया है, कुछ भी इन्वेस्ट आप कर दिया है, एनी how आप अगर अमाउंट आपको रुक जाएगा तो आपको घबराने की बात नहीं है। जितना आपने अमाउंट इन्वेस्ट किया है उसका कंपाउंडिंग की ताकत आपको देखने को मिलेगी। लेकिन मैं वही कहता हूं कि थोड़ी सी हिम्मत दिखा दोगे ना, साल दो साल तीन साल की हिम्मत दिखा दोगे तो कहानी बिल्कुल अलग हो जाएगी। इसीलिए सबसे पहला यह सोचो कि आप कितना इन्वेस्ट करते हो, जितना सैलरी है शुरू में ही इन्वेस्ट कर दो और बाकी बीच-बीच में टॉप अप करते रहो, अमाउंट बढ़ाते रहो। तो यही ताकत है सक्सेस का, म्यूचुअल फंड कंपाउंडिंग में यही ताकत है, यही जाके आपको ना अच्छा पैसा आके बना मिलेगा। तो वीडियो कैसे लगी जरूर बताना। I think भाई आपका क्वेश्चन रिजॉल्व हो गया होगा। बाकी कुछ भी डाउट हो जरूर मेंशन करना। Instagram पे फॉलो कर सकते हो, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, लिंक्डइन पे भी फॉलो कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट छोटी-छोटी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। बाकी घर घर SIP वाला चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।